पुलिस के पास अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए हम अक्सर एफ I R यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के बारे में सुनते हैं। हिंदी में एफ I R को प्राथमिकी कहते हैं। अपराध के लिए पुलिस के पास कार्रवाई करने के लिए जो सूचना हम दर्ज कराते हैं उसे प्रथम सूचना रिपोर्ट या प्राथमिकी कहते हैं। एफ I R में पुलिस आरोपी को वारंट के बिना गिरफ्तार कर सकती है। यह केवल संज्ञेय अपराधों जैसे हत्या, रेप, चोरी, हमला आदि में दर्ज की जाती है, जबकि असंज्ञेय अपराध में पुलिस के पास किसी को वारंट के बिना गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं होता है। ऐसे केस को पहले जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास भेजना होता है। ऐसे ही मामलों में एन सी आर यानी कि नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट दर्ज की जाती है। अगर आपका कोई सामान चोरी हो गया है तो एफ I R दर्ज की जाएगी, लेकिन अगर वह खो गया है तो एन ए सी आर दर्ज की जाएगी। एफ I R के बाद दोषी को सजा दिलाने के लिए पुलिस कार्रवाई शुरू करती है। आपकी चोरी हुई किसी चीज के दुरुपयोग होने का खतरा होता है। ऐसे में आप अपराध में फंस सकते हैं जो आपने किया ही नहीं। ऐसी कंडीशन में बचने के लिए एफ I R जरूर दर्ज करानी चाहिए। घटना के तुरंत बाद एफ I R दर्ज करानी चाहिए। देरी होने पर स्पष्ट कारण भी देना होगा। एफ I R घटनास्थल के पास के थाने में दर्ज होनी चाहिए, लेकिन इमरजेंसी की स्थिति में यह किसी भी थाने में दर्ज कराई जा सकती है, जिसे बाद में संबंधित थाने में ट्रांसफर कर दिया जाता है। एफ I R दर्ज कराने के लिए खुद भी जाने की जरूरत नहीं है। इसके लिए घटना का चश्मदीद या कोई रिश्तेदार भी करा सकता है, या फिर फोन कॉल या ईमेल के आधार पर भी प्राथमिकी दर्ज कराई जा सकती है। एफ I R होने के बाद शिकायतकर्ता को इसकी मुफ्त में कॉपी जरूर लेना चाहिए। एफ I R में लिखा क्राइम नंबर आगे भविष्य में काम आ सकता है। एफ I R की कॉपी पर थाने की सील और पुलिस अधिकारी के हस्ताक्षर जरूर होना चाहिए। इसके बाद पुलिस मामले की जांच करती है। अगर पुलिस को लगता है कि केस में कोई सबूत नहीं है तो इसे बंद किया जा सकता है, लेकिन ऐसा करने पर इसकी सूचना शिकायतकर्ता को देनी होती है और अगर सबूत है तो मामले में चार्जशीट दाखिल कर कोर्ट में ट्रायल शुरू किया जाता है। जनरली एफ I R घटनास्थल के पास के थाने में ही दर्ज करानी चाहिए, लेकिन अगर पीड़ित को किसी परिस्थितिवश बाहरी थाने में शिकायत दर्ज करानी पड़ रही है तो बाद में शिकायत को संबंधित थाने में ट्रांसफर कर दिया जाता है। इसे जीरो एफ I R कहा जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने आपको एक मोटी मोटी जनरल सी इंफॉर्मेशन दी है एफ I R के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और we for Vinnovative channel को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें।